जहां एक तरफ ग्लामर इंडूस्ट्री में तलाक के केस बढ़ रहे हैं, शादी की बड़सों बात भी सेलेप्स तलाक लेने से हिचकेचा नहीं रहे हैं, वही कोछ जोडिया ऐसी भी हैं, जिनोंने सारे मदबेद बुलाकर अपनी शादी को दूसरा मौका दिया है, किसी ने चारू असूप और आजीव सेन ने अपनी शादी को सेकंड चांस दिया है, दोनों तलाक लेने जा रहे थे, यहां तक की अलग भी रहने लगे थे, इनका फामिली ड्रामा भी खूब सुर्खियों में चाया रहा था, लेकिन जुदा होते होते, इनकी राहें फिरेग हो अपनी बेटी की खातिर चारू और आजीव ने अपनी शादी के रिष्टे को दूसरा मौका दिया है, चारू असूप और आजीव सेन ने हाली में एक पोस्ट शेयर करके खुदी ऐलान किया है, वो अपनी शादी को एक और मौका देने जा रहे हैं, जिसके बाद से ही सिर् परफेक्ट कपल को उस देते हैं, इन्हें देखकर कौन कहेगा कि इनकी रिष्टे में एक बार ऐसा तूफान भी आया था, कि सुनीता और गोविंदा की शादी तूटने की कगार पर आ गई थी, कहते हैं कि गोविंदा तब रानी मुखरची के प्यार में पड़ गए थे, यहां तक कि एक अलग फ्लार्ट में उनके साथ भी रहने लगे थे, लेकिन बाद में बेटी टीना की खातिर गोविंदा और सुनीता ने अपनी शादी को दूसरा मौका दिया, अब ये हैपिली एक साथ हैं, अनिल कपूर की भावी और संजे कपूर की वाइफ महीब कपूर इननों नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज फाबुलस लाइफ और वॉलिवुड वाइफ्स में नजरा रही है, शो की सेकंड सीजन में महीब ने अपने पदी के एक्स्ट्रो मैरिटल अफ़ेर का खुलासा कर चली गई थी, और यही हुआ था संजे को अपनी गलती का इसास, जिसके बाद संजे ने महीब से माफी मांगी और अपनी शादी तूटने से बचा ली, टीवी की बोस लेरी रूबीना दिल्लैक और अभीनफ शुकला की कहानी भी कुछ अलग नहीं है, रूबीना और अभी को एक दूजे के लिए अपने प्यार का हिसास दुबारा हुआ, आज दोने एक दूजे के साथ बहुत खुश हैं, टीवी स्टार्स कीट सेकेरिया और रोशेल राओ के प्यार और शादी के रिष्टे पर, लॉकडाउन का पीरियड भारी पड़ा था, दोने का रिष्टा इस कदर बिगड गया था कि दोनों को अपनी शादी बचाने के लिए मैरिज काउंसलिंग तक लेनी पड़ी, और इसी काउंसलिंग ने इनकी शादी बचा ली थी सिंगर अंकित तिवारी अपने वाइफ पल्लवी के साथ कुछ समय पहले ही स्टार प्लस के रियालिटी शो स्मार्ट चोड़ी में दिखे थे इसी दोरां दोनों ने खुलासा किया था कि अंपार्टिबिलिटी इशूज आने के बाद दोनों ने अपनी शादी को खतम करने के लिए तलाग तक फाइनल कर दिया था लेकिन फिरिन के बेटी अचानक काफी बेमार पड़ गई थी जिसके बाद उसे हॉस्पिटल में भरती भी करना पड़ा था और तब अंकित इवारी ने अपनी शादी को दूसरा चांस देने का फैसला लिया था गुरे रिपोर्ट इट वनिफोर